Difference between landing page and website Landing page में क्या benefits होती हैं जो आपको website पे नहीं मिल पाते हैं वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा मेरा नाम है मंजीत सिंग और आप सब का स्वागत है आपके खुद के चैनल पे Digital Manjit Pay तो चलिए सबसे पहले तो हम website की बात करते हैं website हम सभी को पता है एक ऐसा domain register करते हैं जो कि आपका virtual होता है और उसके उपर हम अपने जितने भी company के products होते हैं या services होती हैं वो सब upload कर देते हैं उसके बारे में जो भी details हैं हम सब डाल देते हैं including हमारे inquiry forms, contact details यानि कि एक website के अंदर हम multiple pages जो हैं वो create कर देते हैं और ऐसे में हमारा पूरे company का एक तरिका online showroom कह सकते हैं हम इसको तो यहाँ पर आप website अगर इतनी अच्छे से design करी जाती है तो फिर हमें landing page की क्यों requirement पड़ी तो पहले हम website की बात कर रहे हैं तो इसी को complete करते हैं तो website के अंदर suppose कर लो कि आप अपने किसी भी x y z product को promote कर रहे हो social media के जरीए add के जरीए तो जितना भी traffic आपका आपकी website पे आ रहा है तो ऐसे में जो audience जो आपके website पे आर या उस page पे land कर रही है तो उनका जो है एक destruction point होता है और वो destruction point क्या है कि क्योंकि वो website का landing page है तो website का एक page है not landing page तो ऐसे में उनको multiple other products जो हैं वो दिखते हैं कई बार वो decision ले पाते हैं और कई बार वो decision नहीं ले पाते हैं वेकोज अब जो है उनके mind के अंदर कोई दूसरे products आपकी website पे देखके यहाँ पे एक उनका जो decision है वो कहीं न कहीं vary करने लग जाता है तो उनको ये decision लेने में time लगता है कि उनको कौन सा product buy करना है तो ऐसे ही ये एक बहुत बड़ा disadvantage है जब हम advertise करके traffic लिके आते हैं तो उसके जो result है उसका जो conversion ratio है वो हमें बहुत ही limited मिल पाता है लेकिन अगर हम बात करें landing page की तो landing page basically एक ऐसा single page होता है जिसके उपर आप कोई भी distraction point नहीं डालते हैं तो basically अगर आपके पास say for example x, y, z एक product है तो उस landing page के उपर आप जो है उसी x, y, z product के बारे में images, उसके benefits, उसके बारे में जो भी details है वो सारी चीजें आप वहाँ पर share कर देते हैं एक single page के उपर अब क्योंकि ये एक single page है वहाँ पर कोई भी navigation नहीं है तो यहाँ पर अगर कोई भी user, कोई भी traffic आपके पास आके इस page पे land करता है तो ऐसे में उनका कोई भी destruction point नहीं बन पाता तो उनका जो decision है वो definitely एक ही उनका जो focus रह जाता है वो particular एक ही product के बारे में होता है और उस product के बारे में हम लोग बहुत अच्छे से research करके जो भी एक अच्छे benefits हैं या उसके जो भी drawbacks वगरा हैं जितना crystal clear डाल सकते हैं वो हम डाल देते हैं और उसी के उपर उस complete page के उपर में थोड़ी थोड़ी देर अगर बहुत जादा लंबा page हम design कर रहे हैं landing वाला तो हम क्या करते हैं एक specific frame के बाद में एक call to action का जो है button डाल देते हैं so basically एक call to action भी बहुत ही important हुता है because अगर कोई उस particular landing page पे आया है तो उसको उस landing page के उपर जो product आपने जो details शेयर करी हैं वो अगर पसंद आई हैं तो definitely वो उसको buy करना चाहेगा तो ऐसे में अगर वो buy करना चाहता है तो call to action का button तो होना चाहिए अगर call to action का button नहीं होगा तो आपका किसी भी तरह का action नहीं हो पाएगा और इसी में वो एक single call to action का button होने की वज़े से तो maximum हमें result इससे मिलते हैं तो अब अगर हम इस page के लिए कोई भी आपको advertise करते हैं या आप social media वगरा या किसी भी SEO के द्वारा अगर हम यहां पे उसकी marketing करते हैं तो ऐसे में तो यहां पर call to action के लिए एक single point है जिसके उपर मैं act किया जा सकता है और इसी वज़े से हमें यहां पे maximum conversion जो है वो देखने को मिलते हैं यह मैं सर्फ आप लोगों को बताऊंगा नहीं अभी जो है आप लोगों को screen के उपर दिखाता भी हूँ पहले मेरा landing page now you can see यह जो है मैंने एक landing page design किया 5-6 दिन पहले अब इस landing page के result आप लोगों को दिखाता हूँ अब जो आप लोग screen पे देख रहे हैं यह है इसके result तो you can see अग एक landing page जो है वो कितना high conversion rate जो है वो आपके लिए generate कर सकता है इस तरह के landing page जो है बनाने बहुत ही important है अगर आप किसी specific product या service को target करके maximum conversion करना चाहते हैं और ऐसे में ऐसे landing page को हम design कैसे करें किन-किन tools का इस्तेमाल कर सकते हैं so basically मैं आप लोगों को कुछ free codings provide करूँगा और next वाले video के अंदर जो है इसको कैसे design कर सकते हैं वो पूरा practical design करके दिखाऊंगा आपको coding के द्वारा और उसी coding के जरीए आप भी अपने landing page जो अगर design करना चाहते हैं उसके अंदर customize करना चाहते हैं तो आप customize करके जो है उसको automate कर सकते हैं so guys I hope कि आज का जो हमारा यह video था जो मैंने आप लोगों को information share करी है between website versus landing page reason है वो क्या है वो मैंने आप लोगों को यहां पे बताया है I hope कि यह video जो है आपको अच्छा लगाओ अगर अच्छा लगाए तो like करें share करें और अगर आपने पहली बार यह channel विजिट किया है तो नीचे साइट पर subscribe का button है उसको दवा के subscribe कर दें और साथ ही साथ bell का icon जरूर प्रेस कर दीजेगा ताकि जब भी मैं कोई नई video upload करूँ तो आप तक notification पहुंच जाए so guys I hope कि यह video जो है आपको अच्छा लगा होगा फिर मिलते एक और नए video के साथ till then stay safe stay at home goodbye